नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश में एक रेड अलर्ट, हाई अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश के इन जिलों में भारी से भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना बनी हुई है। कई जगहों पर भारी बारिश होगी। कैसा रहेगा मौसम, कहां पर कितनी बारिश होगी, पूरी जानकारी जो है बताना लूंगा। अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते ना तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। वही दोस्तों, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश में हुआ फिर से मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। मानसून के सक्रिय होने के साथ ही मध्य प्रदेश के कई जगहों पर जोरदार बारिश शुरू हो गई और देश के भी कई राज्यों में जोरदार बारिश हुई है। भोपाल में दोस्तों पिछले 24 घंटों के दौरान पूरे मानसून सीजन की सबसे तेज बारिश हुई है। आठ घंटे में चार इंच से अधिक बारिश मौसम विभाग द्वारा रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, जिसकी वजह से मध्य प्रदेश के कई जिलों में आज भी भारी से भारी बारिश होने की संभावना जताई है। दोस्तों, आपके यहाँ पर बारिश हुई है नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। वही मौसम विभाग ने जिन जिलों में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया उसमें दोस्तों खरगोन, बड़वानी, अलीराजपुर, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, देवास, उमरिया, डिंडोरी, छतरपुर, नरसिंहपुर के अलावा जबलपुर, सागर, भोपाल, होशंगाबाद, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, चंबल संभाग में तेज बारिश होने की संभावना जताई गई है। और इसके अलावा रीवा संभाग के कुछ इलाकों में भारी बारिश होने की संभावना काफ़ी अधिक जताई है। हालांकि बंगाल की खाड़ी में बने लो प्रेशर ग्वालियर से गुजरने के बाद तीन दिनों तक मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी रहेगा। और मौसम विभाग की माने तो ग्वालियर, रीवा और सतना में एक ट्रफ लाइन गुजर रही है, जिसका असर मौसम पर पड़ेगा और होशंगाबाद, बैतूल, ग्वालियर, भोपाल, खरगोन में तेज बारिश देखने को मिलेगी। यानी कि दोस्तों मध्य प्रदेश में अगले 24 से 48 घंटों के दौरान काफ़ी ज़्यादा मौसम बदलेगा और मध्य प्रदेश के पाँच जिलों में भारी बारिश को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के पांच जिलों में भारी बारिश होने के लेकर अलर्ट जारी किया गया। आईएमडी भोपाल मौसम विभाग के मुताबिक बताया गया है कि मध्य प्रदेश के पांच जिले जो कि विदिशा, सागर, बैतूल, छिंदवाड़ा एवं बालाघाट में आगामी 24 घंटों में कहीं कहीं पर भारी बारिश की संभावना है, जिसके लिए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं दोस्तों मौसम विभाग के बताया कि इसके अलावा भोपाल, जबलपुर, रीवा, शहडोल, होशंगाबाद, सागर एवं चंबल संभागों के जिलों में आगामी 24 घंटों में कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ भारी बारिश होने की और कई जगहों पर भारी मौसम में बदलाव होने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। वही दोस्तों आपको बता दूं, मध्य प्रदेश में कई जगहों पर अभी भी बारिश हो रही है और भारी मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। और मध्य प्रदेश के कई ऐसे जिले जहां पर काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई है पिछले चौबीस घंटों के दौरान भी राजधानी में भी काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई है और बताया जा रहा है कि दो घंटे में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है भारी बारिश रिकॉर्ड की गई। ग्वालियर, बैतूल, मंडला, रतलाम और साथ में होशंगाबाद, छिंदवाड़ा, खरगोन, रीवा, नौगांव, जबलपुर और गुना में भी काफ़ी अच्छी खासी बारिश देखने को मिली पिछले चौबीस घंटों के दौरान। और अगले दो से चार दिनों के दौरान भी हमें काफ़ी ज़्यादा जगहों पर आज जो है भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना बनी हुई है। वही दोस्तों बात करें आज के घर बैठो जीतो इनाम में, तो आज का सवाल है दोस्तों, आपके पास कौन से कंपनी का फ़ोन है, यानी Vivo, Oppo, Redmi, Realme, Nokia, Samsung, Apple या अन्य कौन से कंपनी का फ़ोन अभी आपके हाथ में, कमेंट करके बताइए। और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए Jio, Airtel, Idea, Vodafone recharge बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि आपके पास कौन से कंपनी का फ़ोन है। वही दोस्तों आज रात तक जो है मौसम विभाग के मुताबिक बताया जा रहा है कि जबलपुर, बालाघाट, छिंदवाड़ा, कटनी, मंडला, नरसिंहपुर, सिवनी, डिंडोरी और साथ में उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, होशंगाबाद, हरदा, बैतूल, रीवा, सतना, सीधी और सिंगरौली में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर झमाझम बारिश होने की संभावना बहुत अधिक है। यानी कि यहाँ पर काफ़ी अधिक खासी जो है बारिश हमें देखने को मिलेगी अगले 24 से 48 घंटों के दौरान और कई कई जगहों पर भारी से भारी बारिश भी हमें देखने को मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, वही मध्य प्रदेश में दोस्तों जो है जबलपुर में काफ़ी ज़्यादा बिजली गिरने से काफ़ी ज़्यादा जगहों पर नुकसान देखने को मिला। वहीं दोस्तों बताया जा रहा है कि मानसून एक बार फिर से सक्रिय हो रहा है, बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र की वजह से, इस वजह से जो है कई जिलों में तेज बारिश हो रही है और भोपाल में भी कई जगहों पर अच्छी खासी बारिश रिकॉर्ड की गई। मौसम विभाग के मुताबिक एक ट्रफ लाइन जो है ग्वालियर, रीवा और सतना से गुजर रही है, इसकी वजह से मौसम पर असर पड़ रहा है और मंडला, खरगोन, होशंगाबाद, बैतूल, ग्वालियर, भोपाल में अच्छी बारिश हुई है। इसके अलावा दोस्तों कई इलाकों पर हल्की से भारी बारिश भी हुई है और मध्य प्रदेश के मंडला में भी पंद्रह मिलीमीटर जो है बारिश रिकॉर्ड की गई, खरगोन में सात मिलीमीटर, रीवा में सत्रह मिलीमीटर, होशंगाबाद में तीन, बैतूल में बीस मिलीमीटर, ग्वालियर में तेईस मिलीमीटर और भोपाल में इक्कीस मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। वहीं दोस्तों जबकि शहडोल और जबलपुर संभाग में तेज बारिश की संभावना है और अगले चौबीस घंटों के दौरान बैतूल, विदिशा, सागर, छिंदवाड़ा, बालाघाट और भोपाल में भी तेज बारिश होने की संभावना काफ़ी अधिक जताई गई है। यानी कि कई इलाकों पर अच्छी खासी बारिश जो है हमें देखने को मिलने वाली है मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर। दोस्तों आपके यहाँ पर बारिश हो रही नहीं या फिर आपके यहाँ पर मौसम कैसा है हमें कमेंट करके जरूर बताना। और बात करें दोस्तों एक एक जिले की, यानी मध्य प्रदेश के एक एक जिले का मौसम कैसा रहेगा, तो मैं आपको बता दूं अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भोपाल में कई जगहों पर भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना काफ़ी अधिक है और पिछले दो दिनों के दौरान भी जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी मौसम में बारिश और जो है बारिश रिकॉर्ड की गई। जी हाँ दोस्तों, विदिशा, सागर और बैतूल, छिंदवाड़ा में भी काफ़ी मौसम बदला है और यहाँ पर ज़्यादा बारिश हुई। पिछले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान मुरैना के अम्बा में एक पॉइंट पाँच इंच, विदिशा के कुरवाई में एक इंच, मंडला के बिछिया में एक पॉइंट पाँच इंच, मवई में एक इंच और डिंडोरी सिटी में एक पॉइंट पाँच इंच, अनूपपुर के पुष्पराजगढ़ में एक पॉइंट पाँच और छिंदवाड़ा के बिछुआ और बालाघाट के मलाजखंड में एक एक इंच पानी गिरा। इसके अलावा दोस्तों भोपाल में रायसेन, धार, गुना, झाबुआ, बड़वानी, हरदा, भिंड, शिवपुरी, डिंडोरी, उमरिया, अनूपपुर, छिंदवाड़ा, रीवा, बालाघाट, जबलपुर, कटनी, शहडोल, निवाड़ी, सागर, छतरपुर, पन्ना, दमोह और सीधी में कहीं कहीं पर भारी बारिश हुई है और अगले दो से चार दिनों के दौरान भी काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना जो है काफ़ी अधिक हमें मध्य प्रदेश के कई जिलों में देखने को मिलेगी। क्योंकि दोस्तों जो है मध्य प्रदेश में अभी भी कई इलाकों पर अच्छी खासी बारिश रिकॉर्ड की जा रही है और अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भी भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना बनी हुई है।
बात करें दोस्तों खंडवा की तो खंडवा में तीन दिनों तक भारी बारिश होगी, फिर दो दिन बारिश में थोड़ी गिरावट जरूर होगी, लेकिन दोस्तों फिर से बारिश की शुरुआत हो जाएगी और तीस के नीचे अभी भी जो है कई जगहों पर जो है खंडवा में मौसम रिकॉर्ड किया जा रहा है। वहीं दोस्तों देवास मध्य प्रदेश की बात की जाए तो देवास में भी भारी मौसम में बदलाव और जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर मौसम बदलेगा। अगले आठ दिनों तक भारी से भारी बारिश की संभावना काफ़ी अधिक बनी हुई है और देवास में अभी भी कई जगहों पर भारी बारिश रिकॉर्ड की जा रही है। राजगढ़ की बात की जाए तो राजगढ़ में तीन दिनों तक भारी बारिश होगी, उसके बाद थोड़ी बारिश में जो है छिटपुट गिरावट जरूर आएगी, लेकिन दोस्तों तीन दिनों तक तापमान तीस के नीचे रहेगा और काफ़ी ठंडा सुहाना मौसम जो है रिकॉर्ड किया जाने वाला है। वहीं बात करें शाजापुर की तो शाजापुर में तीन दिनों के दौरान भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना काफ़ी अधिक है और बताया जा रहा है कि शाजापुर में भी तीन दिनों के दौरान अच्छी खासी बारिश होगी, जो है उनतीस अट्ठाईस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। फिर दोस्तों तापमान में थोड़ी गिरावट जरूर होगी, बारिश में थोड़ी कमी आएगी, लेकिन फिर से आने वाले अगले सोमवार को जो है भारी मौसम में बदलाव और बारिश जो है एक बार फिर से शुरुआत हो जाएगी। वहीं दोस्तों सीहोर मध्य प्रदेश की बात की जाए तो सीहोर में एक दिन छोड़ एक दिन बारिश की शुरुआत है, लेकिन अगले दो दिनों के दौरान बहुत ही ज़्यादा अच्छी खासी बारिश हमें देखने को मिलने वाली है और कई जगहों पर भारी बारिश के साथ बिजली चमकने के आसार भी और पूरे एक सप्ताह तक बारिश का सिलसिला शुरू रहेगा, जिसमें अगले दो दिन और उसके बाद तीन दिन छोड़ के आने वाले जो है अगले रविवार सोमवार को अच्छी खासी बारिश जो है हमें सीहोर मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी। वही दोस्तों बात करें रायसेन मध्य प्रदेश की तो रायसेन में दो दिनों के दौरान यहाँ पर भी अच्छी बारिश है, पूरे एक सप्ताह के दौरान अच्छी बारिश होगी, लेकिन दोस्तों अगले दो दिनों के दौरान जो है छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी, फिर तीन दिन छिटपुट, फिर दो दिन भारी बारिश, ऐसा मौसम का सिलसिला शुरू रहेगा। और रायसेन के कई इलाकों पर जो है अभी भी अच्छी खासी बारिश रिकॉर्ड की जा रही है। जी हाँ दोस्तों, रायसेन में जो है अभी भी जो है भारी से भारी बारिश रिकॉर्ड की जा रही है। वही दोस्तों छिंदवाड़ा की बात की जाए तो छिंदवाड़ा में आज बारिश में जो है ना के बराबर देखने को मिल रही है, लेकिन अगले चौबीस घंटों के दौरान भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। अट्ठाईस के करीब तापमान आ जाएगा और कई जगहों पर भारी बारिश के साथ बिजली गिरने की आशंका भी काफी अधिक देखने को मिल सकती है। वहीं इंदौर मध्य प्रदेश की बात की जाए तो इंदौर में छिटपुट बारिश का सिलसिला शुरू है, कई जगहों पर ठंडा सुहाना मौसम है। अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान यानी कि लगभग अगले दो दिनों के दौरान भारी बारिश की संभावना है। उसके बाद दो दिन वापस से जो है थोड़ी बारिश में कमी आएगी, फिर आने वाले शनिवार को भारी बारिश होगी, फिर रविवार में थोड़ी कमी आएगी, फिर अगले सोमवार को अच्छी खासी बारिश जो है हमें इंदौर मध्य प्रदेश में देखने को मिलने वाली है। वही दोस्तों बात करें भोपाल की तो भोपाल में भी अगले 24 से 48 घंटों के दौरान दो दिनों के दौरान अच्छी खासी बारिश होगी और पूरे एक सप्ताह के दौरान बारिश का सिलसिला शुरू रहेगा। कई जगहों पर भारी बारिश भी रिकॉर्ड की जाने वाली है और मौसम भी काफ़ी ज़्यादा ठंडा सुहावना हमें देखने को मिलने वाला है मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर। वहीं कटनी की बात की जाए तो कटनी में भारी बारिश की संभावना थोड़ी कम है और बताया जा रहा है कि पाँच दिनों तक जो है छिटपुट बारिश होगी और आने वाले शनिवार, रविवार, सोमवार को अच्छी खासी बारिश जो है देखने को मिल सकती है वापस से कटनी मध्य प्रदेश में। वहीं मंदसौर में दोस्तों पूरे एक सप्ताह के दौरान अगले चौबीस घंटों से बारिश का सिलसिला शुरू हो जाएगा और काफ़ी अधिक रहेगी बारिश। और दतिया में भी दोस्तों पूरे एक सप्ताह के दौरान बारिश का सिलसिला शुरू रह जाएगा। ग्वालियर में भी अच्छी खासी बारिश होगी पूरे एक सप्ताह के दौरान, लेकिन छिटपुट बारिश होगी। भिंड में भी जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी बारिश की संभावना अगले चौबीस घंटों के दौरान। और छतरपुर में दोस्तों एक दिन छोड़ एक दिन बारिश का सिलसिला शुरू रहेगा। तो यह था मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।